हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope you are doing absolutely fine. हमेशा की तरह आज फिर मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही काम की वीडियो लेकर आई हूँ। आज मैं फिर आपके साथ में कुछ ऐसे घरेलू जुगाड़ शेयर करने वाली हूँ जिनके इस्तेमाल से आप अपने ढेर सारे पैसे की तो बचत कर ही सकते हैं, साथ ही साथ समय की भी बचत कर सकते हैं। तो आज ये सारे ही काम हम बहुत ही सिंपल तरीके से करने वाले हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो चलिए दोस्तों फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे इस नए चैनल को Subscribe कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। साथ ही साथ वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। दोस्तों, हमारे घर में, हमारे किचन में सब्जी वगैरह काटने के लिए, प्याज काटने के लिए हमें तीखी छुरी चाहिए होती है। जिस छुरी को, जिस चाकू को अच्छी तरीके से धार हो, वही चाकू जल्दी जल्दी काम करता है और अच्छे से सब्जियाँ वगैरह हम काट पाते हैं। अब इन चाकू को यूज़ करते करते, इस्तेमाल करते करते इनकी जो धार है ना वो कम हो जाती है। ऐसे में हम क्या करते हैं कि वो चाकू को यूज़ करना छोड़ देते हैं, नया चाकू लेकर आते हैं। तो ऐसे तो एक चाकू के पीछे आपको कितने सारे पैसे खर्च हो जाते हैं। तो ऐसा आप बिल्कुल भी ना करें। उसके लिए एक घरेलू जुगाड़ आपके साथ मैं शेयर करूंगी। आपको लेना है बर्तन धोने वाला स्कॉच ब्रश, जो आपको मार्केट में आसानी से मिल जाता है, हमारे घरों में भी रहता है। बस आपको ये एक ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पर नया वाला स्कॉच ब्रश इस्तेमाल करना है। अब आपको क्या करना है, धीरे धीरे स्कॉच ब्रश के ऊपर नाइफ को रब करना है और आप देखेंगे धीरे धीरे इसकी जो शार्पनेस है ना वो बढ़ती जाएगी। ध्यान रहे कि आप अपनी फिंगर को बचा के कीजिए। ऐसा करने से ना आपकी जो नाइफ़ है ना बहुत अच्छी तरीके से शार्प हो जाएगी। आपने कई और तरीके से भी अपनी नाइफ़ को घर पर शार्प किए होंगे, लेकिन ये वाला तरीका ना आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो इस तरीके से हमारे घरों में जो नाइफ़ होती है बढ़िया तरीके से शार्प हो जाती है। ऐसा करने से हमें दूसरी नाइफ़ खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इससे हमारे ढेर सारे पैसे भी बच जाते हैं। तो देखा आपने दोस्तों, घर पर ही कितनी आसानी से हम नाइफ़ को शार्प कर सकते हैं। दोस्तों अगली जो ट्रिक आती है वो भी हमारे किचन से आती है। लहसुन तो हम सबके घर पे इस्तेमाल किए जाते हैं, सब्जी वगैरह में, दाल वगैरह में हम इसका इस्तेमाल करते ही हैं। तो लहसुन से जुड़ी मैं आपको दो ट्रिक बताऊंगी। सबसे पहली ट्रिक ये है कि जब भी आप लहसुन को छीलने लेते हैं ना, आप देखेंगे बहुत मुश्किल होता है इसको छीलना, और अगर बात आए ढेर सारे लहसुन की तब तो फिर भैया बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो ऐसे में लहसुन छीला कैसे जाए जिससे कि ढेर सारा लहसुन हम अगर छीलने लें तो बहुत आसानी से जल्दी जल्दी हम छील पाएँ। तो उसके लिए आप क्या कीजिएगा, लीजिए एक लहसुन को, जो लहसुन का बैक साइड है ना उसके लिए आप उधर कट लगा दीजिए एक, और फिर आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, केवल एक कट लगाइए और पूरा का पूरा छिलका आसानी से निकल जाता है। तो इसी तरीके से सारे लहसुन को छीलेंगे ना, बहुत आसानी से जल्दी जल्दी आप लहसुन को छील पाएंगे। दोस्तों आप इस ट्रिक को ना इस्तेमाल करके देखिए, इस तरीके से लहसुन को छील के देखिए और मुझे बताइएगा कि आपको ये ट्रिक कैसी लगी। बस आपको एक पीछे कट लगा लेना है और पूरा का पूरा छिलका अपने आप ऐसे निकल जाएगा। तो देखा आपने कितना आसान है लहसुन को छीलना। एक बार इस तरीके से लहसुन को छील के देखिए, ट्रिक आपको बहुत पसंद आएगी। अब बढ़ते हैं हमारी अगली ट्रिक की तरफ।
लहसुन को कभी-कभार हमें किसी रेसिपी में ना कूट के डालना होता है, क्रश करके डालना होता है। तो ऐसे में हम क्या करते हैं, खलबत्ते का इस्तेमाल करते हैं लहसुन को कूटने के लिए। और जब हम खलबत्ते का इस्तेमाल करते हैं ना, तो लहसुन को जब हम कूटते हैं तो लहसुन छलक के ऊपर आ जाते हैं, बाहर गिर जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा परेशानी होती है हमें लहसुन को कूटने के लिए। तो यहाँ पर आप क्या कीजिएगा, लहसुन इससे नीचे बिल्कुल भी नहीं गिरेंगे। तो दोस्तों आपको यहाँ पर लेना है थोड़ा सा टेबल सॉल्ट, जो हम नॉर्मल खाने वाला सॉल्ट इस्तेमाल करते हैं ना, वही मैंने यहाँ पर लिया है। थोड़ा सा नमक इसमें डाल दीजिए और फिर कूट के देखिए। तो नमक डालने से होगा क्या कि ऐसा कोई मैजिक नहीं है, होता ये है कि नमक डालने से लहसुन के अंदर मॉइस्चर आ जाता है और जब मॉइस्चर आ जाता है तो लहसुन जो है छलक के बाहर नहीं आती है, आराम से कुट जाती है। है ना बहुत ही बढ़िया ट्रिक। तो आप भी इस ट्रिक को ज़रूर ट्राई कीजिए, ये ट्रिक आपको बहुत पसंद आएगी। दोस्तों जब भी हम तेज़ बारिश में बाहर से आते हैं ना, तो हमारे जूतों में पानी भर जाता है और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि आ, उन्हें बारिश में, तेज़ बारिश में फ़ुटबॉल खेलना पसंद होता है। तो ऐसे में हमारे शूज़ के अंदर पानी चला जाता है, जिसकी वजह से हमारे पैरों में इन्फेक्शन हो सकता है। कभी-कभार सॉक्स पहन लेते हैं तो सॉक्स बहुत देर तक गीला होने की वजह से भी हमारे जो पैरों में इन्फेक्शन हो जाता है, खास करके तो बच्चों के पैरों में, क्योंकि उनकी स्किन जो है डेलिकेट होती है, काफ़ी ज़्यादा समय तक गीला रहने की वजह से बहुत सिकुड़ सी जाती है और साथ ही इन्फेक्शन का ख़तरा जो है वो बढ़ जाता है। तो उसके लिए आपको एक काम करना है, जब भी आपको लगे कि आपके पैरों में इन्फेक्शन होने का ख़तरा है और आपके पैरों में जो उंगलियों के बीच में लाल लाल सा हो गया है या फिर आपको बहुत ज़्यादा इचिंग हो रही है या जलन हो रही है, उसके लिए ना एक बहुत ही सिंपल सी ट्रिक आपको बताऊंगी। दोस्तों आपको लेना है गुनगुना पानी, यानी कि ल्यूक वार्म वाटर, और इस पानी में आपको डाल देना है आधे चम्मच के करीब नमक। अब इस नमक के पानी से आप अपने पैरों को अच्छे से वॉश कर लीजिए, धो लीजिए। इससे क्या होगा, जितनी भी एलर्जी वगैरह है धीरे धीरे करके पूरी ख़त्म हो जाएगी। तो बरसात के मौसम में जब भी ज़्यादा समय तक आपके पैर गीले रहे या कभी-कभार पानी भर जाता है, पानी में भी हम चल के आते हैं, तो ऐसे में भी आप ज़रूर घर पे आके ये ट्रिक का इस्तेमाल कीजिएगा। तो आपको इस ट्रिक को ज़रूर करना है। गीले कपड़े को आप तुरंत ही चेंज करके सूखे कपड़े पहन लीजिए और हो सके तो नहाएं ज़रूर, ताकि जितने भी इन्फेक्शन वगैरह के बैक्टीरिया है वो नहाने से निकल जाए। I hope दोस्तों आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। अब बढ़ते हैं हमारी अगली यूज़फुल ट्रिक की तरफ। दोस्तों चाय पीना किसे पसंद नहीं होता है, हम सब के घर में चाय बनती ही है, हर दिन बनती है, सुबह शाम बनती है। तो आज मैं चाय से जुड़ी आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक बताऊंगी दोस्तों। क्यों ना हम चाय में साबुन का इस्तेमाल करें। आपको ये देखने में सुनने में ज़रूर अजीब लग रहा होगा, चाय में ना साबुन का इस्तेमाल आप ज़रूर करें, लेकिन पीने के लिए नहीं, किसी और चीज़ के लिए। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है थोड़ा सा पानी, उसमें चाय पत्ती मिला करके बर्तन धोने वाला जो साबुन होता है वो थोड़ा सा इसमें मैं मिला रही हूँ। अब बस थोड़ा सा गर्म करके आप गैस को बंद कर दीजिए। कम से कम दो तीन बार बॉईल आने दिया मैंने, उसके बाद गैस को बंद करके इसको आप छान लीजिए। अब इस चाय के पानी को आपको पूरी तरीके से ठंडा होने देना है और ठंडा होने के बाद इसका हम क्या करेंगे, वो आगे हम देखेंगे। अब ये जो चाय वाला सोल्यूशन है बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब आप देखिएगा हम इसका क्या करने वाले हैं। आपके घर पे, हम सबके घर में ये जो कांच वाले बर्तन होते हैं और ये जो कांच वाले बर्तन होते हैं काफ़ी डेलिकेट होते हैं। कांच के जो ग्लास होते हैं, कटोरी होती है, प्लेट होती है, ये सारे धीरे धीरे करके ना येलोइश पड़ने लगती है, पीली कलर की पड़ने लगती है और फिर वो बहुत पुराने से लगते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, उसको डिस्कार्ड कर देते हैं, फेंक देते हैं, किसी अन्य चीज़ में हम उसको यूज़ कर लेते हैं, लेकिन खाने में हम उसको इस्तेमाल नहीं करते हैं क्योंकि हम जब उसको सर्व करते हैं ना, दिखने में अच्छा नहीं लगता। तो इस वाले सोल्यूशन का इसके लिए इस्तेमाल करके देखिए, सारा पीलापन, गंदगी सब बिल्कुल सेकंड्स में दूर हो जाएंगी। जब हमारे कांच के बर्तन पुराने हो जाते हैं, उनकी शाइन बिल्कुल चली जाती है। तो इस वाले सोल्यूशन को इस्तेमाल करके आप अपने पूरे घर के कांच के बर्तन को इस तरीके से वॉश कर सकते हैं। इससे आपके चाहे कितने भी साल पुराने कांच के बर्तन क्यों ना हो, ऐसा लगेगा इसको इस्तेमाल करने के बाद ऐसा लगने वाला है कि आपने अभी-अभी मार्केट से नए कांच के बर्तन खरीद के लाए हैं। अब मैं इन बर्तनों को वॉश करके बताती हूँ। अब वॉश करने के बाद आप रिजल्ट खुद देख लीजिए, कांच के बर्तन कितने ज़्यादा चमक रहे हैं। बिल्कुल उसका जो येलोपन था ना पूरा निकल चुका है, लग रहा है ना बिल्कुल नए जैसा। आप खुद इसे ट्राई करके देखिए दोस्तों। हो सकता है कि कैमरा में उतना ज़्यादा जस्टिस नहीं दे रहा होगा, लेकिन यकीन मानिए इतना ज़्यादा शाइन कर रहे हैं कि आप खुद देखकर इसके रिजल्ट्स हैरान हो जाएंगे। तो आप अपने महंगे महंगे कांच के बर्तनों को साफ़ करने के लिए इस वाले ट्रिक का इस्तेमाल करके देखिए। मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें कि आपको ये वाली ट्रिक कैसी लगी। तो दोस्तों ये कुछ छोटे-छोटे ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स थे जिनका इस्तेमाल करके आप अपनी लाइफ तो आसान बना ही सकते हैं, साथ ही साथ ढेर सारे पैसे और समय की भी बचत कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको हमेशा की तरह ये सारी ट्रिक्स पसंद आई होगी। वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।